नमस्कार दोस्तों, मैं खुशबू तोमर एक बार फिर से स्वागत करती हूं आपका प्रेगनेंसी से रिलेटेड एक और नई वीडियो में, जहां पर आज के वीडियो में हम आपकी प्रेगनेंसी की पहली तिमाही यानी कि आपकी प्रेगनेंसी के पहले सप्ताह से लेकर 12 सप्ताह के बीच में जो भी बदलाव आपकी बॉडी में आते हैं उनके बारे में जानेंगे। क्योंकि फ्रेंड्स, ये जो पहली तिमाही में आने वाले बदलाव होते हैं, जो लक्षण आपको अपने शरीर में नजर आते हैं, इन्हें प्रेगनेंसी के सबसे पहले और शुरुआती लक्षण माने जाते हैं। और फ्रेंड्स, पहली तिमाही में आपको अपनी केयर, अपनी देखभाल करने की सबसे ज्यादा जरूरत होती है, क्योंकि इन दिनों में सबसे ज्यादा मिसकैरेज होने के चांसेस भी रहते हैं। इसीलिए फ्रेंड्स, आज का जो वीडियो है वो आपके लिए बहुत ही ज्यादा इंफॉर्मेटिव होने वाला है, क्योंकि अगर आप प्रेगनेंसी प्लान कर रहे हैं या फिर अभी हाल ही में आप कंसीव करना चाहते हैं, तो फ्रेंड्स अगर आप कंसीव करने के टिप्स के बारे में जानना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल पर विजिट करके इससे रिलेटेड जानकारी भी ले सकते हैं। और फ्रेंड्स, प्रेगनेंसी की पहली तिमाही में आपके शरीर में क्या-क्या बदलाव आते हैं, क्या-क्या आपको सावधानी बरतनी चाहिए, क्या चीजें खानी चाहिए, किन चीजों को अवॉइड करना चाहिए जिससे कि आपके बच्चे को किसी भी तरह का नुकसान ना हो, इन सारी बातों को जानने के लिए आप वीडियो में अंत तक बने रहें। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी किए हुए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। जैसे तो फ्रेंड्स, पीरियड मिस होना प्रेगनेंसी का सबसे पहला और शुरुआती लक्षण माना जाता है, क्योंकि इसके बाद से ही प्रेगनेंसी टेस्ट और मेडिकल चेकअप का सिलसिला शुरू होता है। लेकिन फ्रेंड्स, पीरियड मिस होने से कुछ दिन पहले आपका शरीर आपको कुछ ऐसे संकेत देता है जिन्हें अगर आप ठीक से समझ लेती हैं तो आप बिना टेस्ट किए हुए भी पता कर सकती हैं, कंफर्म कर सकती हैं कि आपने कंसीव कर लिया है या फिर नहीं। तो फ्रेंड्स, पीरियड मिस होने से पहले आपके शरीर में वो कौन-कौन से बदलाव आते हैं जिनसे आप अपनी प्रेगनेंसी को बिना टेस्ट के कंफर्म कर सकती हो, वो है जैसे सबसे पहला बदलाव है आपके मुंह का स्वाद बदलना। जी हाँ फ्रेंड्स, जैसे कि आप कंसीव कर लेती हो तो आपकी बॉडी में तेजी से हार्मोनल बदलाव होता है, जिससे आपके मुंह का स्वाद एकदम से बदल जाता है। कई महिलाओं को अपने मुंह का स्वाद एकदम से कड़वा कड़वा सा ऐसा लगता है, बुखार सा रह रहा है, उन्हें ऐसा फील होता है। तो कई महिलाओं को कुछ अजीब सा फील होता है, वहीं कुछ महिलाओं को कुछ खट्टा खाने का मन करता है, वहीं कुछ महिलाओं को चटपटा खाने का मन करता है। दूसरा लक्षण है आपकी ब्रेस्ट में सूजन आना, आपको अपनी ब्रेस्ट में गांठ सी महसूस होना, छूने पर दर्द महसूस होना, यानी कि आपकी ब्रेस्ट का एकदम से सेंसिटिव हो जाना। इसके साथ ही आपकी ब्रेस्ट के जो निप्पल्स हैं उनका रंग पहले की अपेक्षा अभी डार्क हो जाना। पीरियड मिस होने से पहले जब भी आप सुबह जागती हैं तो सुबह ही सुबह आपको अचानक से जागते ही उबकाई, उल्टी, जी मचलाना, बेचैनी होना, घबराहट होना, किसी भी काम को करने का बिल्कुल भी मन ना करना, आपको ऐसा लगने लग जाता है जैसे आपका बीपी लो हो रहा है, आपकी बॉडी में बिल्कुल जान ही नहीं बची है। चौथा लक्षण है कि प्रेगनेंसी कंसीव होते ही आपके मुंह का स्वाद बदल जाता है। जैसे कि आपको पहले जो चीजें बहुत ज्यादा पसंद थी वो चीजें अभी बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती हैं और जो चीजें आपको बिल्कुल भी पसंद नहीं थी वो आजकल आपको बहुत ज्यादा पसंद आने लग जाती हैं। वहीं आपकी नाक की जो सुगंध है वो भी तेज हो जाती है, यानी कि नाक के सूंघने की जो क्षमता है वो तेज हो जाती है। कई सारी चीजें ऐसी हैं जिनसे आपको बहुत ज्यादा दिक्कत होने लग जाती है। जैसे कि मेरी प्रेगनेंसी के टाइम पर जब भी मैं हल्दी के आसपास जाती थी, जैसे खाना वगैरह बनाती थी, तो हल्दी की स्मेल एक बार में ही मेरे दिमाग में ऐसे भर जाती थी कि दो चार दिन तक मुझे उल्टी कैसा मन करता रहता था, किचन में जाने का मन ही नहीं होता था। कई सारी महिलाएं ऐसी हैं जो कि जैसे ही कंसीव कर लेती हैं उन्हें आटे में से अजीब सी स्मेल आती है, वो आटा नहीं लगा पाती हैं, आटा गूंथ नहीं पाती हैं। कई महिलाओं को खाने की कोई दूसरी चीजों में से ऐसे एलर्जी हो जाती है और वो उसके आसपास बिल्कुल भी नहीं जा पाती हैं। तो फ्रेंड्स, कंसीव करने के बाद से ऐसे कई सारे बदलाव हैं जो आपके शरीर में आने लग जाते हैं। पीरियड से पहले ही आपको बहुत ज्यादा पेशाब आने लग जाता है, यानी कि बार-बार टॉयलेट जाने का मन करता है। और पीरियड से पहले अगर आप जैसे टॉयलेट करने जाते हो तो उस समय अगर आपको वाइट डिस्चार्ज हो रहा है तो ये भी प्रेगनेंसी का सबसे शुरुआती लक्षण माना जाता है। वाइट डिस्चार्ज के साथ साथ आपको हल्की फुल्की स्पॉटिंग हो रही है, यानी कि एक आध दाग धब्बे आ रहे हैं, तो फ्रेंड्स इसे इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग बोलते हैं। यानी कि प्रेगनेंसी कंसीव होते ही कई सारी महिलाओं को उनकी प्रेगनेंसी की पहली तिमाही तक लगभग एक आध दाग आता ही रहता है, यानी कि हल्की इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग होती रहती है। लेकिन फ्रेंड्स, अगर प्रेगनेंसी कंसीव होने के बाद, यानी कि आपने टेस्ट कर लिया है, आप श्योर हो गई हैं कि आपकी प्रेगनेंसी रुक गई है, यानी कि आप प्रेग्नेंट हो, लेकिन इसके कुछ समय बाद अगर आपको ऐसा लग रहा है कि आपके पेट के निचले हिस्से में काफी दर्द है, यानी बहुत ज्यादा दर्द हो रहा है जो कि अचानक से होना शुरू हुआ है और इसके बाद आपको ब्लीडिंग हो रही है, तो फ्रेंड्स ये इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग नहीं होती है, ये मिसकैरेज होने का संकेत होता है। इसीलिए अगर आपकी प्रेगनेंसी के पांचवें, छठवें, सातवें, आठवें सप्ताह के दौरान अगर आपको ऐसी ब्लीडिंग होना शुरू हो गई है, वो भी अचानक से, तो आपको तुरंत ही अपने डॉक्टर से संपर्क कर लेना चाहिए। क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि समय रहते डॉक्टर्स कुछ दवाओं को देकर आपकी प्रेगनेंसी को रोक लेते हैं, यानी कि आपका मिसकैरेज होने से बच जाता है। इसीलिए फ्रेंड्स, प्रेगनेंसी के पहले तीन महीने के दौरान आपको अपने शरीर में आने वाले हर एक छोटे बड़े बदलाव के बारे में अपने डॉक्टर से समय समय पर संपर्क करते रहना चाहिए, उनसे जानकारी लेते रहना चाहिए। इसके साथ ही जैसे ही आप कंसीव करते हो तो इसके बाद से ही आपकी बॉडी में जैसे ही एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन हार्मोन का लेवल बढ़ता है तो इससे आपके चेहरे की स्किन ग्लो करने लग जाती है, ऐसा भी नहीं है कि सभी महिलाओं की हो, लेकिन कुछ महिलाओं को कंसीव करने के बाद से ही उनके चेहरा ग्लो करने लग जाता है, वहीं कुछ महिलाओं को चेहरा एकदम से डाउन होने लग जाता है। तो फ्रेंड्स, ये भी प्रेगनेंसी के सबसे शुरुआती लक्षण माने जाते हैं। इसके साथ ही कई बार आपको ऐसा लगता है कि आपके पेट में ऐंठन सी हो रही है, हल्का हल्का सा दर्द हो रहा है और आपके पीरियड्स आने में अभी तीन चार दिन बाकी है, तो फ्रेंड्स इसे भी प्रेगनेंसी का शुरुआती लक्षण माना जाता है। लेकिन फ्रेंड्स एक बात और मैं आपको क्लियर कर देना चाहती हूँ कि ये जो सिम्टम्स है ना प्रेगनेंसी के, जो मैं आपको बता रही हूँ, वो सभी महिलाओं में एक समान रूप से नहीं मिलती है, क्योंकि प्रेगनेंसी के सिम्टम्स प्रत्येक महिला में अलग-अलग होती है। कई महिलाओं को कुछ और नजर आते हैं तो कई महिलाओं को कुछ और नजर आती है, क्योंकि कई महिलाएं ऐसी भी हैं जिन्हें प्रेगनेंसी, जिन्हें कंसीव करने के बाद से अपनी प्रेगनेंसी के कोई भी सिम्टम्स नजर ही नहीं आते हैं। और जब उनके पीरियड मिस हो जाते हैं और उसके कई सारे दिन हो जाते हैं, तब वो देखती हैं कि उनके पीरियड्स क्यों नहीं आए, और उसके बाद जब वो चेक करती हैं तब उन्हें पता चलता है कि उन्होंने प्रेगनेंसी कंसीव कर लिया है। तो फ्रेंड्स, अगर पीरियड मिस होने के बाद भी आपको अगर प्रेगनेंसी के इनमें से कोई भी सिम्टम्स नजर नहीं आ रहे हैं तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपने कंसीव नहीं किया है, क्योंकि कई सारे महिलाएं ऐसी हैं जिन्हें प्रेगनेंसी के सिम्टम्स बिल्कुल भी महसूस नहीं होते हैं, यानी कि उनकी जो प्रेगनेंसी होती है वो हेल्दी प्रेगनेंसी होती है, लेकिन उन्हें अपनी प्रेगनेंसी में किसी भी तरह का कोई भी सिम्टम्स नजर नहीं आता है। तो फ्रेंड्स, पीरियड के बाद अगर आपको सिम्टम्स नजर नहीं आ रहे हैं तो भी आप प्रेग्नेंट हो सकते हो। तो फ्रेंड्स, प्रेगनेंसी के पहले सप्ताह से लेकर बारहवें सप्ताह के बीच में ये जो सिम्टम्स अब अगर आपको नजर आ रहे हैं तो फ्रेंड्स ये प्रेगनेंसी के सबसे शुरुआती लक्षण माने जाते हैं। अगर आप प्रेगनेंसी प्लान कर रहे हैं तो ये लक्षण आपको अपनी प्रेगनेंसी को कंफर्म करने में आई होप काफी मदद कर सकती हैं। अगर ये वीडियो आपको अपने लिए यूजफुल लगता है, पसंद आता है, तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स में शेयर करना ना भूलें, जिससे इसकी जानकारी सभी उठा सकें। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट टाइम एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए खुश रहें, स्वस्थ रहें और अपनी प्रेगनेंसी को अच्छे से एंजॉय करें। धन्यवाद।